Hello guys, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी इमली और gud ki Chatni की रेसिपी लेके आई हूँ। आप इसको बना के 1 से 1.5 महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो चलिए देखते हैं कि इसको बनाना कैसे है। इसके लिए मैं 200 ग्राम इमली को रात को ही पानी में भिगा के रख दी थी, जिससे मॉर्निंग तक काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। ये देखिए बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। मैं जब इसको हाथ से मसल मसल के दिखा रही हूँ आपको, ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट हो गया है। मैं हाथ से इसको अच्छे से मैश कर ली हूँ। इसको ग्राइंडर जार में डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप इसको रात को भिगा के रखेंगे तो। ये देखिए, और एक मैं छन्नी से इसको अच्छे से छान लेंगे। इससे क्या होगा ना, जो नीचे इसका जो पल्प है वो नीचे आ जाएगा और जो भी एक्स्ट्रा है ये रेशा वो पूरा बाहर आ जाता है और आपको सिर्फ ओरिजिनल पल्प मिल जाएगा। इधर मैं गैस जला ली हूँ और उसमें एक कढ़ाई रखी हूँ। कढ़ाई में बिल्कुल थोड़ा सा 2-4 चम्मच के लगभग पानी डालेंगे और गुड़ को ना छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे, जिससे बहुत जल्दी से मेल्ट हो जाए। और बस उसी पानी में इसको डाल देंगे और इसको बहुत अच्छे से मिक्स करते हुए चलाएंगे, जिससे गुड़ चिपके नहीं। और अब इस कंडीशन में ना आधी कटोरी चीनी डालेंगे। चीनी डालने से क्या होगा ना कि देखिए इमली में तो खट्टा है ही है, लेकिन गुड़ में भी थोड़ा खटास होता है। चीनी जो है उसको बैलेंस करता है इसके टेस्ट को। अब जैसे ही इसमें उबाल आ जाएगा, गुड़ और चीनी जब अच्छे से पक जाएंगे तो जो इमली का पल्प बना के रखे थे वो इसके में डाल देंगे। और फिर इसको मिक्स करते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको रख देते हैं। जब तक ये पक रहा है तब तक इसके लिए अच्छा सा मसाला रेडी करते हैं। इसके लिए मैं 1 चम्मच सौंफ, 1 चम्मच जीरा और 6 से 7 गोल मिर्च है, इसको रोस्ट कर लेंगे। और जब ये थोड़ा रोस्ट हो जाए, बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, बस हल्का सा। और जैसे ही रोस्ट हो जाए गैस का फ्लेम को करेंगे बंद और इसमें आधा चम्मच के लगभग चिली फ्लेक्स डाल देंगे। गैस के फ्लेम को बंद करने के बाद डालेंगे और बस 1 से 2 मिनट के लिए ऐसे भून लेंगे इसमें, जिससे कि ये भी अच्छे से भुन जाए। और एक प्लेट में निकाल लेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। अब सबसे मेन बात क्या है कि ये देखिए जो इमली का जो पल्प हम डाले हैं तो इसमें जो झाग निकल रहा है ना, इस झाग को ज़रूर निकाल लीजिएगा। इससे क्या होगा कि जब चटनी को लंबे समय के लिए जब स्टोर करेंगे 1 से 2 महीने के लिए, तो ये ख़राब नहीं होगा। अगर आप झाग को नहीं निकालेंगे, चटनी 10 से 15 दिन में ही टेस्ट इसका बहुत ख़राब आने लगेगा, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। अभी मसाले जो है हमारे ठंडे हो गए हैं और इसको ग्राइंडर जार में डाल के बिल्कुल फाइन भी नहीं करना है, थोड़ा सा दरदरा रहेगा, इस तरीके से ग्राइंड कर लेंगे। ये चम्मच से 2 चम्मच के लगभग है। मैं सारे मसाले को मैं इसमें डाल दूंगी क्योंकि मैं इसी के लिए बनाई थी। और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और अब इसमें स्वाद के अनुसार काला नमक डाल देंगे। मैं सोंठ पाउडर भी डाली हूँ इसमें आधा चम्मच, लेकिन सोंठ पाउडर ना वीडियो में सूट नहीं हो पाया, आप ज़रूर डाल दीजिएगा। और देखिए अब चटनी काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है, लगभग पक चुका है ये। बस 1 मिनट के बाद गैस का फ्लेम को बंद कर देंगे। और अब किसी भी एक बाउल में आप इसको ट्रांसफ़र कर लीजिए, जिससे कि जल्दी ठंडा हो जाए। ये देखिए चटनी हमारा ठंडा हो गया है और बिल्कुल बाज़ार की चटनी की तरह दिख रहा है। आप इसको कोई भी एयरटाइट जार में मैं इसको भर के रख रही हूँ, आप किसी भी तरह के कंटेनर में भर के इसको रख सकते हैं। ये 1 से 2 महीने के लिए बिल्कुल बन के तैयार है, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.